एंजल ब्रोकिंग में अपना फ्री डीमैट अकाउंट खोलने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे अभी क्लिक करें और अपना फ्री डीमैट अकाउंट आज ही ओपन करें।
हेलो दोस्तों, my finance and stocks YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि Jack Ma owned company Ant Group का IPO आने वाला था, जिसको चाइनीज़ गवर्नमेंट ने सस्पेंड कर दिया है। तो क्या है इसके पीछे की वजह, जानेंगे इस वीडियो में। दोस्तों, जानने के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो Ant Group, जिसके IPO की वैल्यू इंडियन इकॉनमी से भी ज़्यादा होने वाली थी, ऐसा क्या हुआ कि चाइनीज़ गवर्नमेंट ने उस IPO को सस्पेंड कर दिया? दोस्तों, Jack Ma के बारे में आप जानते हैं, जो कि Chinese businessman and founder of Alibaba Group हैं। उन्हीं की एक सब्सिडरी कंपनी Ant Group का IPO आने वाला था, जो कि मार्केट से 35 बिलियन डॉलर्स फंड रेज करने वाला था और फिफ्थ नवंबर को उसकी लिस्टिंग होने वाली थी। पर Jack Ma के एक, एक स्टेटमेंट के बाद चाइनीज़ गवर्नमेंट नाराज़ हो गई और उन्होंने China के रिचेस्ट मैन के IPO को सस्पेंड कर दिया। जैसा कि आप जानते हैं कि China में गवर्नमेंट का राज चलता है, यानी कि वहाँ पर ऑटोक्रेसी है, मतलब जो भी गवर्नमेंट बोलेगी वहाँ के सिटीजन्स को वो मानना पड़ेगा, सारे डिसीजंस गवर्नमेंट लेती है। बट Jack Ma ने China के फाइनेंशियल सिस्टम पर सवाल उठाए थे और China के बैंकिंग सिस्टम को बताते हुए ये कहा कि China के बैंक्स एक कबाड़ की दुकान की तरह हैं, जो कि सिर्फ बड़े ग्राहकों को सामान बेचते हैं, यानी कि जो बड़ी कंपनीज हैं उन्हीं को वो लोन प्रोवाइड करते हैं और China में जो भी स्मॉल इंडस्ट्रीज़ हैं, स्मॉल कंपनीज हैं, उनको वो बैंक लोन नहीं देते, जिससे जो स्मॉल इंडस्ट्रीज़ हैं, स्मॉल कंपनीज हैं, उनको फंड नहीं मिलता और वो ग्रो नहीं कर पाती। और उन्होंने China के बैंक्स को कबाड़ की दुकान से कंपेयर किया। और ये बात जब चाइनीज़ गवर्नमेंट को पता चली तो China के फाइनेंशियल रेगुलेटर्स ने Jack Ma को बुलवाया और उनसे सवाल जवाब करने के बाद उनके IPO को सस्पेंड कर दिया, कहते हुए कि एक कंपनी को स्टॉक मार्केट में लिस्ट होने के लिए जो रूल्स एंड रेगुलेशन को फॉलो करना होता है वो Ant Group फॉलो नहीं कर रहा, इसलिए उस IPO को सस्पेंड किया जा रहा है। दोस्तों, आपको बता दें कि Ant Group के IPO की ओपनिंग के साथ ही कुछ ही समय में वो पूरा सब्सक्राइब कर लिया गया था और इतने ओवर सब्सक्रिप्शन के बाद भी चाइनीज़ गवर्नमेंट ने उस IPO को सस्पेंड कर दिया। दोस्तों, ये IPO Shanghai and Hong Kong में लिस्ट होने वाला था, बट आप जानते हैं कि वहाँ पे जो गवर्नमेंट चाहती है वही होता है। दोस्तों, Jack Ma का ये विज़न था कि वो अपने Ant Group के IPO को लिस्ट करा के मार्केट से फंड रेज करना चाहते थे और उस फंड का इस्तेमाल करके जो China में स्मॉल इंडस्ट्रीज़ हैं, स्मॉल कंपनीज हैं, जिनको चाइनीज़ बैंक से लोन नहीं मिलता, उनको वो लोन प्रोवाइड करेंगे।
दोस्तों, Ant Group China की सबसे बड़ी फिनटेक यानी कि फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी कंपनी है, जो कि फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन प्रोवाइड करती है China में। Ant Group को Alipay के नाम से भी जाना जाता है और China में Alipay के वन बिलियन यूज़र्स हैं और 80 मिलियन मर्चेंट्स उनके साथ जुड़े हुए हैं। और इस IPO के बाद Jack Ma की नेटवर्थ में भी काफ़ी इंक्रीज आने वाला था। Jack Ma की एक स्टेटमेंट की वजह से पूरा ये प्लान बेकार हो गया। अक्सर हम इंडिया में गवर्नमेंट पर सवाल उठाते हैं, अपने फाइनेंशियल सिस्टम पर सवाल उठाते हैं कि हमारा फाइनेंशियल सिस्टम ठीक नहीं है। पर दोस्तों, जो China में हुआ है उससे हमारा देश लाखों गुना अच्छा है, क्योंकि यहाँ पर डेमोक्रेसी है, आप अपनी आवाज़ गवर्नमेंट तक पहुँचा सकते हैं। हमने देखा कि China में एक स्टेटमेंट की वजह से इतना बड़ा IPO suspend किया जा सकता है, Ant Group का पूरा केस। दोस्तों, आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अगर आपका इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल है, सुझाव है या आप कोई टॉपिक सजेस्ट करना चाहते हैं आने वाली videos के लिए, तो आप इस वीडियो को कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो आपने अगर अभी तक डीमैट एंड ट्रेडिंग अकाउंट नहीं खुलवाया है तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक का इस्तेमाल करके एंजल ब्रोकिंग के साथ डीमैट एंड ट्रेडिंग अकाउंट खुलवा सकते हैं, वो भी बिल्कुल मुफ्त, और एंजल ब्रोकिंग की सर्विसेज का फ़ायदा उठा सकते हैं। आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने सभी दोस्तों में शेयर कीजिएगा। हमारी आने वाली सभी videos का नोटिफिकेशन पाने के लिए आप हमारे चैनल को Subscribe कर सकते हैं और साथ ही बेल आइकन दबा सकते हैं हमारी आने वाली सभी videos का नोटिफिकेशन पाने के लिए और हमारे चैनल के साथ हमेशा जुड़े रहने के लिए। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप खुश रहिए, सीखते रहिए और देखते रहिए हमारे videos को। Thank You, Jai Hind.